नमस्कार, सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार पुनः आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं हूं भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक, सामुद्रिक विज्ञान का ये अंक अपने ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। आज मेरे सामने एक अद्भुत हथेली आई हुई है। एक बहुत अच्छी रेखा इनकी हथेली में है और लाखों में केवल एक हथेली में ऐसी हृदय और मस्तिष्क रेखा का समावेश रहता है, ठीक है ना। लेकिन राहु की ऐसी मारक रेखा भी आपके हाथ में है जो जीवन को निश्चित ही तबाही की ओर ले जा रही है और इसी से आपने बचना है। इसी का मैं उपाय आपको दूंगा। इन चीजों पे चलते हैं। सबसे पहले हथेली का आकार अगर देखें तो एकदम चौकोर किस्म की है। मेहनत के दम पे सफल होने वाले व्यक्ति हैं, कर्म में विश्वास रखने वाले व्यक्ति हैं। लेकिन गुरु के पर्वत की उंगली, इसका झुकाव कर्म की उंगली की तरफ स्पष्ट बताता है व्यक्ति धार्मिक है, ईश्वर में आस्था रखने वाला व्यक्ति है, अपने आराध्य के प्रति व्यक्ति के अंदर समर्पण की भावना है। कैसी भी स्थिति रहे, अनुकूल रहे, प्रतिकूल रहे, ईश्वर से विश्वास नहीं डगमगाएगा। व्यक्ति के अंदर इंसानियत का सर्वोत्तम गुण है, वो है करुणा का भाव, दया की भावना। कभी भी जीवन में आपके व्यक्तित्व को क्रूरता है, निष्ठुरता है और खड़ूसपन है, ये प्रभावित नहीं करेगी। ये स्पष्ट तरीके से आपकी हथेली कह रही है और इन सद्गुणों को आप अपने आने वाली पीढ़ी को भी ट्रांसफर जरूर करेंगे, आने वाली जनरेशन को। ये अच्छा गुण यहां पे दिखाई दे रहा है। एक बेहतरीन गुण और है, उसकी तरफ जाते हैं। फिर दो जो अद्भुत रेखाएं हैं, एक परेशान करने वाली और एक जीवन में बहुत कुछ देने वाली, इन दोनों का भी विश्लेषण करके आपको बताते हैं। अद्भुत हथेली है, मैं स्पष्ट कह रहा हूं, और अद्भुत फल मिलेंगे ये भी कह रहा हूं। सबसे पहले देखते हैं ये भाग्य का स्थान है। आपके सवाल भी हैं, इनको भी लूंगा। इस भाग्य स्थान इसको कहते हैं, कर्म का स्थान इसको कहते हैं, शनि का पर्वत हथेली में इसको कहते हैं, ठीक है ना। तीनों चीजें यही है। अब भाग्य स्थान क्यों कहते हैं, देखिएगा। भाग्य की रेखा करियर और धन की रेखा जिसे कहते हैं, ये यहीं पे आके समाप्त होती है। कहीं से भी आ जाए, चंद्रमा से आ जाए जैसे आपकी आ रही है, शुक्र से आए और जो है मणिबंध से आए, कहीं से भी आए, शनि पर्वत पे खत्म होती है, शनि रेखा इसको कहते हैं, भाग्य रेखा इसको कहते हैं, करियर और धन की रेखा इसको कहते हैं, इसलिए इसको भाग्य स्थान कहते हैं, ठीक है ना। कर्म स्थान इसलिए कहते हैं कि इस जगह से कर्म देखे जाते हैं व्यक्ति के। ये भाग्य पे विश्वास नहीं रखता है, ये व्यक्ति की अन्य चीजों पे, आपकी भक्ति भावना पे विश्वास नहीं रखता है। ये आप जो कर्म कर रहे होते हैं उसका डिसीजन करता है, उसका निर्णय करता है, उस प्रकार से जीवन में आपको फल देता है। अच्छे करेंगे तो देर सबेर अच्छा फल देगा, गलत करोगे तो देर सबेर गलत फल देगा, इसलिए इसको कर्म स्थान कहते हैं। शनि ग्रह को हथेली में यहां से देखा जाता है, यहां पे कहते हैं, इसके लिए इसको शनि पर्वत कहते हैं। आप समझ गए होंगे, उम्मीद करता हूं। तो इस कर्म स्थान की जो फिंगर है, अगर आप वास्तव में देखें, जरा ध्यान से देखिएगा चीजों को, क्योंकि हथेली बड़ी बारीकी से देखी जाती है, सभी चीजों का इसमें विश्लेषण किया जाता है। तो इसका जो एक सही अनुपात है, उस सही अनुपात में ये खड़ी है। अब कैसे है सही अनुपात में खड़ी, देखिएगा। इन दोनों उंगलियों से, बृहस्पति की उंगली और सूर्य की उंगली, न तो बहुत बड़ी है ये, न बहुत छोटी है, जो वास्तव में इनका अनुपात होना चाहिए उसी अनुपात में खड़ी है। क्या दिखाती है ये? आपकी मानसिक ताकत को दिखाती है कि जीवन में आपकी मानसिक क्षमता बहुत अच्छी है और बहुत अच्छी रहने वाली है। साथ में गुरु की उंगली का भी इसी तरफ झुकना आपकी आध्यात्मिक क्षमता को दिखाती है कि व्यक्ति की आध्यात्मिक पावर बहुत अच्छी है और उसके बल पे कहीं ना कहीं आध्यात्मिक विकास व्यक्ति का, आध्यात्मिक डेवलपमेंट व्यक्ति का बहुत अच्छा होगा। अब इस पे शनि का प्रभाव तो पड़ रहा है कर्म का, उसका पड़ेगा ही पड़ेगा इस भौतिक जीवन में, लेकिन आध्यात्मिक गुरु जो है, ऋषि ग्रह, जुपिटर का माउंट, इसका प्रभाव भी पड़ रहा है, तो स्वाभिमानी रहेंगे, विवेक बहुत अच्छा रहेगा और समय पड़ने पर, जरूरत पड़ने पर औरों की मदद करने वाले व्यक्ति हैं, मदद करेंगे। बुद्धि बहुत अच्छी है आपकी। और इन सब चीजों का मिलान कह रहा है कि आने वाले समय में, खासकर अब यहाँ पे चीज कहाँ पे आ रही है कि जो बड़ा परिवर्तन है वो 41 ईयर से है, उससे पहला बहुत बड़ा परिवर्तन नहीं है। क्लियर कट आपकी हथेली बता रही है, लेकिन 41 ईयर से महापरिवर्तन है जीवन में, महापरिवर्तन, चमत्कारी ढंग से जीवन बदलेगा, ये स्पष्ट कह रहा है, ये आगे बताऊंगा। लेकिन ये सभी चीजें क्या कह रही हैं, व्यक्ति सौभाग्यशाली है, बड़ा भाग्यवान व्यक्ति है, ठीक, इन चीजों को ये बता रही है।
अब चलते हैं उस रेखा पे जो बहुत अच्छी है, लाखों में किसी एक हथेली में होती है। ये है आपकी हृदय और मस्तिष्क की रेखा। आपने देखी होगी आपकी हथेली में तीन रेखाएं होती हैं, एक हृदय रेखा होती है, एक मस्तिष्क रेखा होती है और एक जीवन की रेखा होती है। लेकिन आपकी हथेली में सिर्फ एक लाइन है, ठीक है ना, और ये है, इसको कहते हैं सिमियन लाइन, ठीक है ना। ये रेखा यहाँ पे स्पष्ट दिखाई दे रही है। और जिन लोगों की हथेली में ये रेखा होती है, हस्तरेखा शास्त्र कहते हैं कि जहां हृदय रेखा और मस्तिष्क रेखा टकराती है वहां सिमियन लाइन का निर्माण होता है, जो आपकी हथेली है। और हृदय की जो रेखा होती है वो हमारी भावनात्मक जो शक्ति होती है उसको दर्शाती है, जबकि हमारी जो मस्तिष्क रेखा होती है वो हमारी मानसिक शक्ति को उजागर करती है। इसीलिए जो ये सिमियन लाइन है ये व्यक्ति की भावनाओं और बुद्धि दोनों को दर्शाती है। अब इस पे बहुत ज़्यादा वो नहीं जाऊंगा, मैं सीधा ये कह रहा हूं, अगर किसी व्यक्ति के दोनों हाथों में यही हो तो, अब मैंने देखा है आपका जो लेफ्ट हैंड है वो भी देखा है और राइट हैंड आपके सामने ला रहा हूं वो भी देख रहा हूं, दोनों में सेम लाइन है, सिमियन लाइन दोनों में है। हमारा हस्तरेखा शास्त्र कहता है कि अगर दोनों में यही लाइन हो तो कहीं ना कहीं ऐसे लोग आने वाले समा-, समय में समाज में खूब नाम और शोहरत कमाते हैं। और यकीन मानिएगा आपके चालीसवें वर्ष के बाद का जो जीवन है उसमें आप इस रेखा का जबरदस्त प्रभाव देखेंगे। आप निश्चित तौर पे इस समाज में खूब नाम और शोहरत कमाएंगे, साथ ही आपका दिमाग बहुत ज़्यादा क्रिएटिव रहेगा और अपनी बुद्धि से जबरदस्त धन भी कमाएंगे। ये स्पष्ट तरीके से आपकी हथेली की ये रेखा बता रही है। छोटी सी चीज बोली मैंने, लेकिन जबरदस्त है। अब चलते हैं जो आपको वर्तमान में सबसे ज्यादा प्रभावित कर रही है और किया भी है। ये निम्न मंगल का क्षेत्र है। अब यहां से आप देखेंगे एक रेखा आभास हो रही होगी आपको इस प्रकार से, एक रेखा आभास हो रही होगी आपको इस प्रकार से, ठीक है ना। अब मिटने के कगार पे इसलिए हैं ये रेखाएं क्योंकि इन रेखाओं का प्रभाव अब खत्म होने वाला है। अब करियर और धन की रेखा है आपकी इस प्रकार से, ठीक। यहां पे कहीं ना कहीं ये क्रॉस का चिन्ह है पूरी तरह से, ठीक है ना। और जब इस प्रकार से राहु का प्रभाव पड़ता है जीवन में दो तरफा इस प्रकार से, तो ये बड़ा खराब माना जाता है। आप देख रहे होंगे जब भी इसका प्रभाव पड़ा कुछ बड़ा घटना आपके जीवन में हुआ है, और यही चीजें होती हैं जो मैं बता रहा हूं। ये मारक राहु है, अपना प्रभाव देता ही देता है और जीवन में बहुत बुरा प्रभाव देता है। ये सबसे पहले आपकी मस्त ये जीवन की रेखा को काटती है, ठीक है ना। ये जीवन की रेखा का कटने का मतलब है, सबसे पहली मुश्किल ये आती है कि जीवन में ऐसे में कदम कदम पर मुश्किलें आती हैं, ठीक। फिर ये करियर और धन की रेखा को काटती है, तो पैसे रुपए को लेके, रोटी रोजगार को लेके, आजीविका को लेके हर जगह भयंकर उतार चढ़ाव व्यक्ति को झेलना पड़ता है, ठीक। अब ये क्या करती है, यहां से फिर निकल रही है और क्या कर रही है, मस्तिष्क और हृदय रेखा दोनों एक ही है आपकी, इन दोनों को काट रही है। तो इन दोनों को काटते हैं तो क्या होता है, मस्तिष्क में कहीं ना कहीं चौबीसों घंटे तनाव की स्थिति, चिंताओं की स्थिति को ये बना के रखती है। और हृदय रेखा में कटने का मतलब होता है कहीं ना कहीं रिश्तों को लेके भी तनाव या रिश्तों का पूरा फायदा का न होना इसको दिखाती है। मानी राहु भयंकर पीड़ा दे रहा है। अब यहाँ पे इस प्रकार के कट का, क्रॉस का मिलना तीन चार चीजों को दिखाता है। या तो व्यक्ति के जीवन में व्यक्ति व्यवसाय कर रहा हो तो व्यवसाय को खत्म करता है ये, या व्यक्ति नौकरी कर रहा हो किसी तरह से नौकरी से हाथ धो बैठता है, धन हानि जबरदस्त होती है, या तो व्यक्ति कर्जे में डूब जाता है, उसको पता नहीं लगता है कि मैं किस प्रकार से इस कर्जे से उबर जाऊं, जिसकी कभी सोचा भी नहीं होगा, ऐसा कर्जा व्यक्ति के जीवन में आ जाता है, व्यक्ति कर्जे में रहता है। अगर ये चीजें नहीं हुई हैं तो फिर ये विवाद में फंसाता है आपको, मानी करा किसी ने, भरा किसी ने, करता कोई और है, आप पे ब्लेम लग जाता है, आप कोर्ट कचहरी का मामला आपको झेलना पड़ता है। अगर जीवन में ये सब चीजें नहीं हुई है मानो, फिर यकीन मानिएगा आपको ऐसी रहस्यमय बीमारी पकड़ेगी कि आपको पता नहीं चलेगा कि ये बीमारी किस वजह से हुई है, कहाँ से आई है, इसका इलाज क्या है, किस प्रकार से ये ठीक होगी, बीमारी का पता नहीं लगता है। और राहु अगर मारक भाव में है, राहु का उपाय न किया जाए तो व्यक्ति उसी बीमारी में निकल जाता है। ठीक, ये राहु की स्थिति होती है और इसका उपाय करना बहुत जरूरी होता है और इसका कोई क्रियाएं, कोई व्यायाम इत्यादि चीजें नहीं होती हैं। इसका उपाय पाठ पूजा से ही होता है और जरूरी नहीं है आप ब्राह्मण को बुला के करें, जरूरी नहीं है आप किसी मंदिर में बहुत ज़्यादा दान दक्षिणा करके करें। आप थोड़ा सा अपने आप संयम में रहकर और खुद की पूजा से भी अपने राहु को ठीक कर सकते हैं और ये सबसे बेहतरीन उपाय है। ये चीज़ों के बारे में मैंने सबसे पहले आपको बता दिया है। अब आपके सवाल लेते हैं। सबसे पहले आपने भी वही लिखा है, आपके ऊपर 26 लाख का कर्ज है, बहुत बड़ी कर्जे की रकम है। क्यों है? उसका कारण है आपकी हथेली में इन रेखाओं का होना। दूसरा प्रश्न आप लिखते हैं, पारिवारिक स्थिति आने वाले समय में कैसी रहेगी? ठीक है ना, ये तो सब चीज पे प्रभाव दे रहा है, लेकिन फिर भी आप लिखते हैं। ये देखिएगा, ये आपकी इंडेक्स की फिंगर है और इसके नीचे का भाग जो है ये बृहस्पति का पर्वत है। ये अंगूठे के नीचे का भाग शुक्र का पर्वत है। कहीं ना कहीं ये आपके परिवार की को लेके चीजों को बताते हैं। ये झुक रहा है शनि की तरफ, मानी परिवार को लेके कहीं ना कहीं चाहे आंशिक हो चाहे प्रबल हो, वैसे तो आंशिक दिखाई दे रही है। अभी दो से ढाई वर्षों तक आपको कहीं ना कहीं चिंता की भावना रहेगी, थोड़ा ये तनाव देता रहेगा आपको, ठीक है ना। लेकिन आपको पारिवारिक सपोर्ट मिलने की संभावना ज़्यादा दिखाई दे रही है, अगर इसका ज़्यादा प्रभाव न पड़ा तो पारिवारिक सपोर्ट भी रहेगा, उनकी तरफ से खुशनुमा माहौल जीवन में शुक्र देता हुआ दिखाई दे रहा है, इसका प्रभाव ज़्यादा रहेगा, क्योंकि इसका तो मैं उपाय दे दूंगा आपको, ठीक है। तो पारिवारिक स्थिति आने वाले समय में बहुत अच्छी संभलेंगी, खासकर जीवन काल के 41 ईयर से, चालीसवें के बाद से स्थितियां बेहतरीन बन रही है, उसके बारे में मैं बताता हूं। अब यहाँ पे आप दूसरी चीज लिखते हैं, अचानक धन लाभ का योग। देखिएगा, अभी तो अचानक धन लाभ का योग नहीं है, लेकिन ये आपकी करियर और धन की रेखा है, ये आपकी व्यापार की रेखा है और यहाँ से राहु की रेखा भी यहाँ पे मिल रही है और एक त्रिकोण बना रहा है।
अभी नहीं, लेकिन जीवन काल के इकतालीसवें वर्ष से अचानक अच्छे धन के योग बन रहे हैं। ये स्पष्ट तरीके से यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अब आप लिखते हैं बिजनेस का स्टेटस कैसा रहने वाला है, देखिएगा यहाँ पे आपकी करियर और धन की रेखा चंद्रमा से निकल रही है। और वैसे हस्तरेखा शास्त्र में कहा गया है कि जब भी करियर और धन की रेखा चंद्रमा से निकलती है तो ये बहुत ज़्यादा मेहनत कराती है, बहुत ज़्यादा परिश्रम कराती है, तब जाके बयालीसवें से लेके और पैंतालीसवें वर्ष के बीच में कहीं चैन मिलता है और पैंतालीसवें वर्ष के आसपास ये भाग्योदय कराती है, ये लिखा गया है। लेकिन जो प्रैक्टिकल रूप में मैंने देखा, जो आपकी हथेली बता रही है, क्या बता रही है ये? ये बता रही है कि बिजनेस स्टेटस का कैसा रहने वाला है। ये स्पष्ट है कि इकतालीसवें वर्ष से प्रत्येक दिन आपके पास अच्छा खासा जबरदस्त पैसा आने वाला है। अब कितना आएगा ये नहीं बता रहा, दस लाख आएगा, बीस लाख आएगा, पच्चीस लाख आएगा या करोड़ों में आएगा। ये कह रहा है कि जितनी आपकी मस्तिष्क शक्ति होगी और जितनी आपकी योग्यता होगी उतना पैसा प्रत्येक दिन आपके पास आएगा। ठीक, अगर वाहन का सुख नहीं मिला है आपको तो इकतालीस से पैंतालीस के बीच में वाहन का मन मुताबिक सुख मिल जाएगा। अगर घर का सुख नहीं मिला है तो इकतालीस से पैंतालीस के बीच में निश्चित रूप से अपने कमाए हुए पैसों से या तो घर का सुख मिल जाएगा या ये सुख कहीं ना कहीं माने घर बनना शुरू हो जाएगा। अगर व्यापार को नहीं बढ़ा पा रहे हैं, बड़ी लंबी कोशिश कर ली, सब कुछ कर लिया, लेकिन व्यापार बढ़ नहीं पा रहा है, तो इकतालीस से पैंतालीस के बीच में व्यापार में वृद्धि होगी, उसका विस्तार होगा, उसका फैलाव होगा और वो स्टेबल हो जाएगा। ठीक, अगर व्यापार शुरू ही नहीं किया है तो इकतालीसवें वर्ष से शानदार योग बन रहे हैं, जबरदस्त व्यापार दिखाई दे रहा है। ठीक, ये स्पष्ट तरीके से यहाँ पे चीजों को बता रहा है। और पैंतालीसवें वर्ष में पूर्ण भाग्योदय की स्थिति आ रही है कि पैंतालीसवें वर्ष में पूर्ण भाग्योदय आपका हो जाएगा और निश्चिंत रहें, जबरदस्त भाग्योदय होगा। हाँ, फिर छप्पनवें वर्ष में अगर हम बात करें तो यहाँ पे बहुत बड़ी प्रॉपर्टी के योग दिखा रहा है और दो तरफा धन लाभ भी दिखा रहा है। फिर अगर हम उससे ऊपर की बात करें, छप्पनवें वर्ष के आगे की बात, तो कहीं ना कहीं आप आध्यात्मिक जगत में भी जबरदस्त लाभ कमाते हुए यहाँ पे दिख रहे हैं। ये स्थिति यहाँ पे दिखाई दे रही है। इकतालीस नहीं तो पैंतालीस वर्ष में अचानक बहुत बड़ा धन लाभ आपके जीवन में आ रहा है, ये स्पष्ट तरीके से यहाँ पे दिख रहा है। ठीक, फिर देखेंगे आप एक रेखा ये आ रही है, वैसे ये रेखा यहाँ पे क्रॉस का चिन्ह बना रहा है, तो थोड़ा सा राहु का प्रभाव को ठीक करना होगा, नहीं तो ये कोर्ट कचहरी का मामला भी बना सकता है। तो इस चीज को ठीक रखने के लिए आपको क्या करना है, आपको एक दिव्य सूर्य क्रिया करनी है, एक दिव्य योग ध्यान क्रिया करनी है और राहु का उपाय करना है। पांचवा सवाल आप लिखते हैं, कोई बिजनेस चेंज करूँ तो क्या करूँ? अभी बिजनेस को चेंज मत कीजिएगा, क्योंकि ये आपको जो है बहुत बड़ी हानि और दे सकता है। तो जब तक बृहस्पति भी खराब है, सूर्य भी खराब है और राहु का भी प्रभाव है, तब तक बड़ा कदम मत उठाइएगा, और खास करके 18 महीनों तक। उसके बाद आपको स्वयं ही रास्ता मिल जाएगा, तो ये चीजें आपकी बढ़ेंगी। ठीक है ना। ये चीजें, कुछ चीजें खराब हैं, कुछ चीजें आपकी बहुत अच्छी हैं, ये दिखाई दे रहा है। अब एक चीज यहाँ पे और है जो थोड़ा सा जो है परेशान स्थिति में दिख रही है। यहाँ पे देखेंगे आप तो ये उंगली इस तरह से झुक रही है मिडिल फिंगर की तरफ, और ये है सूर्य की उंगली। मने यश पाने की चाह, नेम फेम पाने की चाह और अपने कार्यों में विस्तार हो जाए, फैलाव हो जाए, इसकी चाह बनी हुई है, हमेशा रहेगी, इसका लाभ भी होगा। ठीक, बृहस्पति की उंगली धार्मिक भावनाओं को दिखा रही है, बड़ी अच्छी रहेगी, और ये दोनों बराबर है। वर्तमान में धन और यश की भूख है, पैसा और सम्मान आपके जीवन के लिए इस समय बहुत जरूरी हो गया है और आपका मात्र लक्ष्य भी अभी यही दिखाई दे रहा है, ये भी बहुत अच्छा है। साथ में धन कमाने की जो स्थिति है, जो ललक है, वो भी जबरदस्त है, लेकिन मनी मैनेजमेंट में, कागजों के रखरखाव में, अकाउंटेबिलिटी में, फाइलिंग में थोड़ा कमी दिखाई दे रही है। यहाँ तक नाखून जरूर बढ़ाएँ तो ये कमी कहीं ना कहीं दूर हो जाएगी। ठीक है, अब सभी उंगलियों का जो झुकाव देखेंगे आप, मिडिल फिंगर की तरफ दिखाई दे रहा है।
जब भी आपकी कुंडली में शनि साढ़े साती में होंगे, ढैया में होंगे, वक्री अवस्था में होंगे, तब तब इनका झुकाव आपके जीवन में प्रभाव देगा। ऐसे में कई बार आप दुखी से हो जाएँगे, कई बार सब कुछ होते हुए भी खुशियों में कमी नजर आएगी। ठीक, अब देखिएगा इसके नीचे का ये भाग देखिएगा आप। ठीक, एक तो शनि का यहाँ पे बहुत ज्यादा उभर गया है, तो बेवजह की चिंताएँ दिखाई दे रही हैं, या कोई ना कोई ऐसी वजहें पैदा कर रहा है जो जीवन में तनाव दे रहा है, सुबह उठने में आलस्य देता हुआ दिखाई दे रहा है, लेकिन गांधीर्य व्यक्तित्व को भी दिख रहा है। ये चीजें अच्छी हैं, लेकिन इन दोनों चीजों को ठीक करने के लिए दिव्य योग ध्यान क्रिया जरूर करनी है आपको। ठीक है, अब यहाँ पे देखेंगे ये इस प्रकार से है, मछली बनने की राह में, लेकिन मछली ये पूरी तरह से बन नहीं रहा है और सूर्य को कहीं ना कहीं ये दूषित कर रहा है। सूर्य यहाँ पे दोषयुक्त स्थिति में आ गया है और जब सूर्य इस प्रकार से दोषयुक्त स्थिति में आता है, किसी का भी हो, तो क्या होता है, ऐसे में जो प्रयास आपके द्वारा किए जाते हैं उन प्रयासों में ज़्यादा सफलता नहीं मिलती है। ऐसे में जो मेहनत आप कर रहे होते हैं, जो परिश्रम आप कर रहे होते हैं, उन मेहनत में, उस परिश्रम में उसका जो क्रेडिट मिलना चाहिए, उसका जो श्रेय मिलना चाहिए, वो आपको उस प्रकार से नहीं मिल पाता है। ऐसे में अगर आप व्यापार की तरफ जाते हैं तो व्यापार में न तो वो विस्तार मिलता है, न वो फैलाव मिलता है, न वो नाम होता है, न वो यश मिलता है, जिसके लिए आपने सारा कुछ दांव पे लगा के व्यापार में गए थे। ऐसे में अगर आप नौकरी कर रहे होते हैं तो नौकरी में भी वो ग्रोथ नहीं मिल पाती है जिसके लिए आपने अपने आप को खपा लिया हो। एक सहजता से, एक सरलता से ऐसे में व्यक्ति को रास्ता नहीं मिल पाता है। अगर इस प्रकार से कट का निशान हो और उसमें कोई चिन्ह न बन रहा हो तो दो चीजों को बताता है। एक तो आपकी असफलताओं को, कि आप लाख कोशिश करने पे पूरी तरह से सफल नहीं हो रहे हैं, और दूसरा ये बताता है कि सरकार द्वारा जो लाभ होना चाहिए वो भी नहीं मिल पा रहा था है। तीसरा ये बताता है आप अपने करियर में परिवर्तन करने की सोच रहे हैं और आने वाले समय में भले ही टाइम लगेगा लेकिन परिवर्तन भी हो सकता है। चौथा ये बताता है कि पिता का जो सहयोग, जो सुख की प्राप्ति होनी चाहिए वर्तमान में, वो भी नहीं है। ठीक, इन चीजों को ये दिखाता है।
तो इसको ठीक करने के लिए दिव्य सूर्य क्रिया का आपको जरूर करना है, आपको निश्चित ही इन चीजों का लाभ होगा। अब यहाँ पे एक सुखद जीवन जीने की चाह रखने वाला व्यक्तित्व दिखाई दे रहा है, सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व भी दिखाई दे रहा है। जीवन की रेखा इस प्रकार से अंत में मछली का शानदार चिन्ह दिखाई दे रहे हैं। मानी परिवार के प्रति समर्पण की भावना रहने वाली है, केयरिंग वाला व्यक्तित्व रहने वाला है। और जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी धर्म में, अध्यात्म में बहुत ज़्यादा रुचि बढ़ेगी, आपको निश्चित तौर पे सौभाग्य की प्राप्ति होने वाली है। थोड़ा लेट है लेकिन बड़ा सौभाग्य आपको मिलने वाला है। यात्राएं भी खूब होंगी और संतान होंगी तो उनका बहुत अच्छा जो है सहायता मिलेगी, परिवार का बहुत अच्छा सपोर्ट मिलेगा। आगे चलकर ये दिखाई दे रहा है। यहाँ से एक रेखा बुध की ओर जा रही है, आयु को बढ़ाने वाली दिख रही है। निश्चित रूप से जीवन में सफलता जरूर मिलेगी और व्यापार में बहुत बड़ी तरक्की मिलने वाली है, ये दिखा रही है। बोलने के ढंग के कारण भी आप अपने जीवन काल में धन कमाएंगे, लेकिन डाइजेस्टिव सिस्टम से रिलेटेड परेशानियां हो सकती हैं, थोड़ा खान पान पे ध्यान दीजिएगा, ये स्पष्ट बता रहा है। यहाँ पे इस प्रकार है, लेकिन इस रेखा के प्रभाव से इसका कोई चीज नहीं बन रही है। और यहाँ पे भी इस प्रकार की चीज है, लेकिन राहु के कारण इसका भी फायदा आपको नहीं मिल पा रहा है। सारी चीजें हमने क्लियर कर ली हैं। अब चलते हैं थोड़ा आगे। ये पहली रेखा अगर हम देखें, ये है आपकी स्वास्थ्य की रेखा, आरोग्य की रेखा और तंदुरुस्ती की रेखा। माने बहुत बड़ा स्वास्थ्य से संबंधित हानि नहीं दिखाई दे रही है, लेकिन सूर्य है, निम्न मंगल है, ये चीजें थोड़ा भी अनबैलेंस होते हैं तो थोड़ा सा शारीरिक या मानसिक जो हल्के विकार हैं वो रहते हैं जीवन में। सेकंड रेखा अधूरी है, बहुत बाद से शुरू हो रही, मानी चालीस के बाद शुरू हो रही धन और संपत्ति की रेखा, और ये इससे संबंध रखती है। तो जीवन काल के इकतालीसवें वर्ष से धन और संपत्ति का लाभ मिलना शुरू हो जाएगा, ये दिखाई दे रहा है। तीसरी रेखा भी आपके जीवन में बहुत अच्छी दिखाई दे रही है और ये है सुख की रेखा, मानी 42 ईयर से स्पष्ट दिख रहा है कि आपको अपने स्वास्थ्य का, अपने धन का और अपने ऐश्वर्य भोगने का जो सुख है वो मिलेगा ही मिलेगा, चाहे आप कुछ करो या ना करो। ये स्पष्ट चीजों को दिखा रहा है, ठीक है।
यहाँ पे शुक्र का पर्वत देखेंगे तो बड़ा खूबसूरत दिखाई दे रहा है, सुंदर दिखाई दे रहा है। अपने को मेंटेन रखना, अपनी पर्सनालिटी पर ध्यान देना, अपने को सज संवार कर रखना, ये चीज़ें बहुत ज़्यादा रहेंगी। इस और जो है कहीं ना कहीं जो है आगे जाके ये आपको सुख भी देगा, ये स्पष्ट तरीके से बता रहा है। थोड़ा क्रोधी स्वभाव और चिड़चिड़ापन रह सकता है, तो दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूं, उसका जरूर करें तो लाभ होगा। एनर्जेटिक स्वभाव अच्छा दिखाई दे रहा है, जो चीजें होनी चाहिए बहुत सुंदर है। ये थोड़ा सामान्य अवस्था में आ गया है और अभी ढाई वर्षों तक आपके अंदर भी ये साधारणता देते हुए दिख रहे हैं, सामान्य व्यक्तित्व देते हुए दिखाई दे रहे हैं। हाँ, नेचुरल गुण के कारण हंसमुख स्वभाव रहेगा, दयालुता रहेगी, परोपकार की भावना रहेगी। आगे चलकर आर्थिक पक्ष भी ठीक ठाक रहेगा। यश की प्राप्ति के लिए मन में झुकाव बना हुआ है। एक स्वतंत्रता और लीडरशिप की चाह रखने वाला व्यक्तित्व यहाँ पे अभी दिखाई दे रहा है। आगे लाभ है। शनि के पर्वत के बारे में, सूर्य के पर्वत के बारे में मैंने बता दिया है। थोड़ा हरी सब्जी है, हरे फल है, हरी दालों का सेवन करें तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। चंद्रमा अच्छे भाव में आ रहा है धीरे धीरे, तो मानसिक रूप से मजबूत स्थिति आने वाली है। धीरे धीरे कॉन्फिडेंस लेवल बहुत अच्छा रहेगा। इनकी वजह से शरीर में कोई समस्या रहे भी तो भी इसकी वजह से आगे चलकर मन मजबूत रहेगा। आगे चलकर इसकी वजह से शरीर का हार्मोनल सिस्टम बढ़िया रहेगा। आपके अंदर क्रिएटिविटी आ रही है, आप क्रिएटिव रहेंगे और कहीं ना कहीं छल कपट से दूर रहेंगे। सकारात्मक सोच हावी होगी और इसका लाभ जीवन में प्राप्त होगा। देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है। उपाय में विधिवत तरीके से लिख करके और ऑडियो के माध्यम से आपको भेज रहा हूं। आप करने की कोशिश करें, निश्चित ही आपको लाभ होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।